महंगाई पिछले कई महीनों से बहुत चुभ रही है। रसोई के सामान एवं रोजमर्रा की अन्य जरूरी वस्तुओं के साथ साथ पेट्रोल डीजल की आसमान छूती कीमतों ने आम आदमी की जिंदगी चुनौतीपूर्ण बना दी है। समाज का लगभग हर वर्ग बजट में संतुलन साधने में बेहाल है। वहीं इस बढ़ती महंगाई पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक बार फिर BJP पर कड़ा वार करते हुए कहा कि BJP के मुद्दे दंगे और तानाशाही हैं। राहुल गांधी ने ट्वीट करके कहा कि जनता के मुद्दे कमाई महंगाई, वहीं BJP के मुद्दे दंगा तानाशाही। देश को आगे बढ़ाना है तो BJP की नकारात्मक सोच और नफरत की राजनीति को हराना है। आओ मिलकर भारत जोड़ो। बता दें कि फरवरी 2022 में थोक मूल्य सूचकांक आधारित महंगाई दर तेरह दशमलव ग्यारह फीसदी रहा था। थोक महंगाई दर का पिछले पांच महीनों का ये उच्चतम स्तर है। जनवरी 2022 में महंगाई दर बारह दशमलव छियानवे फीसदी रही थी। महंगाई दर बीते एक सालों से ज्यादा समय से लगातार दहाई के आंकड़े में है। एक साल पहले थोक महंगाई दर दस दशमलव चौहत्तर फीसदी पर था। वाणिज्य मंत्रालय के मुताबिक अप्रैल 2022 महीने में महंगाई दर की मुख्य वजह petroleum, natural gas, mineral oil, basic metals की कीमतों में तेजी है, जो रूस यूक्रेन युद्ध के कारण ग्लोबल सप्लाई चेन में पड़े व्यवधान से पैदा हुआ है। होम सेल महंगाई दर पंद्रह फीसदी के पार जा चुका है, जबकि बीते हफ्ते खुदरा महंगाई दर का आंकड़ा आया, जिसके मुताबिक खुदरा महंगाई दर मई 2014 के बाद अपने उच्चतम स्तर सात दशमलव उन्यासी फीसदी पर रहा है।